आप सभी का स्वागत है Ravizone farming leader में। मैं रवि त्यागी आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम बात करेंगे आम की फसल के बारे में, बागवानी के बारे में और उसमें लगने वाले मिलीबग कीट के बारे में और उसके नियंत्रण के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। तो साथियों, जैसा कि आपको मालूम है, आम का सीजन चल रहा है। आम के सीजन में बहुत सारे कीटों का प्रकोप हमारे आम के पौधों पर होता है, जिनमें से एक है मिलीबग। मिलीबग कीट, इसकी पहचान हम कैसे करें? ये रुई के प्रकार का एक सफ़ेद रंग का कीड़ा होता है और ये पत्तियों पर चिपका रहता है और जहां से रस चूस के हमारी पत्तियों को निर्जीव बना देता है। दूसरा एक हमारी आम भाषा में, हमारी जो लोकल भाषा में इसे कड़ी कीड़ा भी कहते हैं। और कड़ी कीड़ा क्यों कहते हैं उसके बारे में भी एक बात है। जब भी कभी आप पूरे वयस्क कीड़े को पकड़ के मारेंगे तो उसके अंदर से पीले कड़ी के प्रकार का लसलसा पदार्थ निकलता है। तो इसी वजह से हमारी लोकल भाषा में इसे कड़ी कीड़ा भी कहते हैं। इस कड़ी कीड़े का प्रकोप इतना अधिक होता है कि हमारे जो पौधों की पत्तियां हैं वो पीले रंग की पड़ जाती हैं रस चूसने के कारण, और वो झड़ने लगती हैं। और जब इसका प्रकोप बहुत अधिक होता है तो पत्ते और जो हमारे फल हैं, हमारे आम हैं, वो भी सूख कर नीचे गिरने लगते हैं। तो साथियों, अब जाने हम इसके बचाव के बारे में कि हम इससे अपनी आम की फसल को कैसे बचा सकते हैं। साथियों, सबसे पहले हम अपने बाग से खरपतवारों को पूरी तरह नष्ट रखें और जो प्रभावित पत्तियां हमारी हैं जिन पर ये कड़ी कीड़ा लगा हुआ है उसे तोड़ के हम बाहर फेंक दें। अप्रैल के महीने में क्या होता है कि ये अंडे से बाहर निकलता है और इसके अंडे जो होते हैं ये अंडे अपने जो है ज़मीन पर देता है। जब हम शुरुआत में अपने बागों में पानी लगाना शुरू करते हैं तो ये अंडे से निकल निकल कर और हमारे पेड़ के ऊपर चढ़ना शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखा जाए कि हम पहले ज़मीन से खोदकर इसके अंडे को नष्ट करें।
दूसरा क्या है कि जब हम पानी लगाएं उससे पहले हम अपने पौधे के तने को किसी भी चिपचिपी चीज से जो है उसे सान दें, जिससे कि यह कीड़ा ऊपर चढ़े और उस पर चिपक के ख़त्म हो जाए। दूसरा क्या है, बहुत जगह देखा गया है कि बहुत से किसान भाई क्या करते हैं कि अपने नीचे तने को करीब एक डेढ़ फीट पिन्नी लगा के उसे पिन्नी लगा देते हैं, जिससे कि उस पिन्नी पे, पॉलीथीन पे ये चढ़ नहीं पाता, रपट जाता है और ये वहीं उसकी जीवन लीला समाप्त हो जाती है। इस प्रकार हम इसकी रोकथाम कर सकते हैं। अब हम जानें कि इसका रासायनिक ट्रीटमेंट कैसे करें। साथियों, एक लीटर इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल 200 लीटर पानी में मिलाकर एक एकड़ बाग में हम अपने पौधों पर छिड़काव करेंगे तो ये रोग बिल्कुल जड़ से नष्ट हो जाएगा, कीड़े बिल्कुल खत्म हो जाएंगे, पत्तियां बिल्कुल एकदम हरी और चमकीली हो जाएंगी और हमारे जो फल हैं वो बहुत ही बढ़िया तरीके से फलने फूलने लगेंगे। साथियों, अब जान लेते हैं इसके जैविक उपचार के बारे में। एक किलोग्राम वर्टिसिलियम लेकानी 200 लीटर पानी में मिलाकर अगर हम छिड़काव करेंगे, स्प्रे करेंगे अपने पौधों पर एक एकड़ में, तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट हमारे सामने आएंगे और हमारा बाग जो है, हमारे जो पौधे हैं वो बिल्कुल रोग मुक्त हो जाएंगे और फिर हमारी जो फसल है वो बहुत ही अच्छी और देखने दिखाने लायक उसमें आमों की पैदावार होगी। साथियों, अगर इस वीडियो में आपके लायक कोई चीज़ है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone farming leader से।